नमास्कार फ्रेंद्स, welcome my channel friends, happy शर्दिया नावरात्री, happy शर्दिया नावरात्री फ्रेंद्स आज की विडियो स्टार्ट करते है शर्दिया नावरात्री 2024, शार्दिया नावरात्री किस दिन से है कलश स्थापना के लिए दो शुब मोहूर्थ जाने आपके लिए कौन सा बैस्ट शर्दिया नवरात्री 2024 कलश स्थापना के साथ शार्दिया नवरात्री शुरू होती है इस साल कलश स्थापना के लिए दो शुब मोहूर्थ है एक सुबह में और दूसरा दोपहर में, काशी के ज्योतिशाचार्य चक्रपानी भट से जानते हैं कि शार्दिय नवरात्री का शुभारंब कब हो रहा है। कलश स्थापना का मोहूर्थ क्या है? इस साल शार्दिय नवरात्री का शुभारंब इंद्र योग और हस्थ नक्षत्र में हो रहा है। शार्दिय नवरात्री 2024 शार्दिय नवरात्री का प्रारंब पित्री पक्ष के समापन के बाद ही शुरू होता है। सर्व पित्री अमावस्या यानि अश्विन अमावस्या के खत्म होने के अगले दिन से शार्दिय नवरात्री कलश स्थापना के साथ शुरू होती है। अश्विन शुक्ल प्रतिपदा तिथी को शार्दिय नवरात्री का पहला दिन होता है। उस दिन सुबह में सनान आदी से निवरीत होने के बाद कलश स्थापना करते हैं, मा दुरगा का आवान होता है, फिर वरत, पूजन आदी करते हैं। इस साल शारदिय नवरातरी की कलश स्थापना के लिए दो शुब मोहूर्थ हैं। आपके लिए कौन सा अच्छा रहेगा। आए काशी के जोतिशाचार्य चक्रपानी भट से जानते हैं कि शारदिय नवरातरी का शुबहरंब कब हो रहा है। कलश स्थापना का मोहूर्थ क्या है। कब है शारदिय नवरातरी दो हजार चौबीस। इस साल शारदिय नवरातरी की शुरुआत 3 अक्टूबर गुरुवार से हो रही है। पंचान के अनुसार आश्विन शुकल प्रतिपदा तिथी 2 अक्टूबर को देर रात 12 बजकर 18 मिनट से शुरू हो रही है और 4 अक्टूबर को तड़के 2 बजकर 58 मिनट पर खत्म होगी। इंद्रय योग में शारदिय नवरातरी का शुभारंब। इस साल शारदिय नवरातरी का शुभारंब इंद्रय योग और हस्ट नक्षत्र में हो रहा है। शारदिय नवरातरी के पहले दिन 3 अक्टूबर को इंद्रय योग प्राता काल से लेकर अगले दिन 4 अक्टूबर को प्राता 4 बजकर 24 मिनट तक है। उसके बाद से वैधरिती योग है, वहीं हस्त नक्षत्र भी प्रतिपदा के दिन प्राता काल से लेकर दोपहर तीन बज कर 32 मिनट तक है, उसके बाद से चित्रा नक्षत्र है, जो पूर्ण रात्री तक है, कलश स्थापना मुहूर्ट दो हजार चौबीस, इस साल शारदिय नवरात्री की कलश स्थापना के लिए दो शुब मुहूर्थ प्राप्थ हो रहे हैं, एक मुहूर्थ सुबह में है और दूसरा मुहूर्थ दोपहर के समय में है, एक पहला मुहूर्थ, कलश स्थापना का पहला मुहूर्थ सुबह में सवा 6 बजे से है, जो 7 बज के 22 का शुब समय प्राप्थ होगा जो लोग सुबह में कलश स्थापना करना चाहते हैं उनके लिए ये समय ठीक है सुबह में शुब उत्तम मुहूर्त भी सवा 6 बजे से 7 बज के 44 मिनिट बजे तक है दो दूसरा मुहूर्त नवरात्री के घच स्थापना के लिए दूसरा स्थापना के लिए बेहद शुब माना जाता है जो लोग सुबह में कलश स्थापना नहीं कर सकते हैं वे दिन में 11 बज के 46 मिनिट बजे से दोपहर 12 बज के 33 मिनिट बजे के बीच घच स्थापना कर सकते हैं सुबह के बाद दिन में कलश स्थापना के लिए 47 मिनिट का मु पूजा की जाती है। इस दिन वरत रखते हैं और विधी विधान से पूजन करते हैं। कैसे होगा मा दुरगा का आगमन। देवी पुरान के अनुसार जब मा गुरुवार या फिर शुक्रवार को आती हैं तो वो पालकी पर सवार होकर आती है। मा की ये सवारी काफी फिर एक साफ थाली में थोड़ी सी मिट्टी को डाल दें। अब उसमें जो के बीज को मिलाएं। इसके बाद इसे मिट्टी के पात्र में डाल दें और पानी से छिड़काव करें। अब आप एक तामबे के लोटे पर रोली से स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं। फिर उसके उपरी भाग में मौली बांध लें, अब लोटे में साफ जल के साथ उसमें थोड़ा गंगाजल भी मिला लें, फिर उसके उपर दूब, अक्षत, सुपारी और कुछ पैसे रख दें, इसके बाद आप आम या अशोक की पत्तियां कलश के उपर रख दें, एक पानी वाले ना को कलश के बीच में रख दें, और बाद में इसे पात्र के मध्य में स्थापित कर दें, इस दोरान मातारानी के मंत्रों का जाप करते रहें, इससे देवी प्रसन होती हैं. Friends मारे विडियो कैसे लगा है जूरूर कॉमेंट करके बोलना Friends Please Please Like, Comment, Subscribe और Share करना नहीं भूलना All Friends Thank You Thank You Thank You So Much और धन्यवाद, Jaya Mal durga Jaya Matarani